कांग्रेस में इन दिनों कुछ ठीक नहीं चल रहा। एक तरफ जहां कन्हैया और जिग्नेश जैसे लोग कांग्रेस में शामिल हो रहे हैं, तो दूसरी तरफ उनके मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह और नवजोत सिंह सिद्धू जैसे नेता कांग्रेस छोड़ रहे हैं। हालांकि अभी उन्होंने छोड़ा नहीं है, लेकिन अमरिंदर सिंह को मुख्यमंत्री पद से हटा दिया गया और नवजोत सिंह सिद्धू ने जो प्रदेश अध्यक्ष बनाए गए थे अपने पद से इस्तीफा दे चुके हैं। कन्हैया को लेकर भी काफ़ी सवाल उठ रहे हैं। कांग्रेस के राष्ट्रीय प्रवक्ता मोहन प्रकाश अभी पटना में मौजूद हैं, हमारे साथ हैं। हम इनसे सीधे जानते हैं। सबसे पहला प्रश्न, चूंकि बिहार आए हैं, पटना की धरती पे आए हैं और बिहार का ही कन्हैया है बेगूसराय का, तो कन्हैया को कांग्रेस में शामिल कराने के पीछे कांग्रेस की सोच क्या है? हम पहला सवाल उनसे यही पूछेंगे। मोहन जी, कन्हैया को कांग्रेस में शामिल कराने के पीछे कांग्रेस की सोच क्या है?
<laughs> आपको तकलीफ क्या है? यानी एक यूनिवर्सिटी का अध्यक्ष, पढ़ा लिखा आदमी और इस देश के अंदर लगातार गरीबों की आवाज़ उठाने वाला कोई आदमी अगर किसी पार्टी, कांग्रेस पार्टी को ज्वाइन करता है तो बाकी लोगों के पेट में क्यों दर्द हो रहा है?
इसलिए
नहीं नहीं नहीं, आप बताइए ना।
इसलिए कि उसने टुकड़े टुकड़े जो नारा लगाया था जेएनयू कैंपस के अंदर में,
सुनिए सुनिए, ये फर्जी बंद बात बंद करिए। कहाँ किस कोर्ट में आया है ये? सौ बार आ चुका कि वो वो डॉक्टरेट था, समझ रहे हैं? फिर भी आप टुकड़े टुकड़े कर रहे हैं। अरे टुकड़े तो मोदी कर रहा है, बीजेपी कर रहा है, आरएसएस कर रहा है, हैं? और आप जो है वो एक पढ़े लिखे आदमी को जो जो जिंदगी अपनी लगा रहा है, होल टाइमर है, उसको आप ये कह रहे हैं। और किस कोर्ट से हुआ है, कहाँ हुआ है? सौ बार आ चुका कि भैया ये नहीं है, ये शब्द उन लोगों का है जो इस मुल्क को टुकड़ा करना चाहते हैं।
भारतीय सेना को भी उन्होंने रेपिस्ट नहीं बताया था।
किसको नहीं, सवाल यह है कि ये क्या कर रहे हैं, ये क्या कर रहे हैं? कहीं नहीं कि कोई रेपिस्ट बताता है, ये आप लोग मुंह में डाल देते हैं और फिर कह देते हैं कि हाँ ऐसा है।
चलिए, इसके लिए मीडिया दोषी है, लेकिन क्या लगता है कन्हैया?
मीडिया नहीं दोषी है। ये जो झूठ तंत्र इस देश में चल रहा है, जिसका कि फैक्ट्री आरएसएस नागपुर में है, वो कर रहा है और उसको आप लोग संप्रेषित कर रहे हैं।
अच्छा, आरएसएस मान लीजिए कि इसके लिए दोषी है, लेकिन कन्हैया में क्या ऐसी खूबी है?
आपको क्या मतलब?
खुद खुद वो
कोई आदमी किसी पार्टी में जाए तो आपको तकलीफ है क्या?
नहीं, उसने ये कहा कि कांग्रेस डूबती हुई नैया है और जब नए लोग आएंगे
नहीं नहीं, ये नहीं कहा, नहीं नहीं कहा। इस देश के लोकतंत्र पर मोदी सरकार, भाजपा का खतरा है और इस समय विपक्ष का काम सिर्फ कांग्रेस पार्टी कर रही है, इसलिए हम उसको ताकत देने के लिए, मजबूती देने के लिए हम उसमें आ रहे हैं। और मैं कहना चाहता हूं कि देश के जितने लोग इस देश के स्वतंत्रता आंदोलन के मूल्यों में विश्वास करते हैं, उनको कांग्रेस के साथ मिलकर लड़ाई लड़नी चाहिए।
तो बिहार की कमान सौंपेंगे कन्हैया को क्या?
इससे आपको क्या मतलब, तकलीफ क्यों हो रही है? अरे सुनिए, जन, जनता नहीं जानना चाह रही।
नहीं, जनता जानना चाह रही है, लोग जानना चाह रहे हैं।
वो जो बैठे हैं ना गोदी मीडिया, वो इसको चलाना चाहती है। सवाल यह है कि पार्टी में आए हैं, पार्टी तय करेगी उनकी क्या भूमिका होगी। इसमें आपको पेट में दर्द क्यों हो रहा है? यानी आप मिस, आप, आपको मतलब गोदी मीडिया के पेट में क्यों दर्द हो रहा है?
नहीं, हमारे पेट में क्यों दर्द?
कितने लोग पार्टी ज्वाइन करते हैं, कितने लोग वो करते हैं, उनके लिए तो आप नहीं पूछते।
नहीं, मीडिया के पेट में दर्द नहीं होता, लेकिन ऐसे सवालों से नेताओं के पेट में दर्द क्यों होता है?
नहीं, गोदी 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 गो, गोदी मीडिया, गोदी मीडिया, समझ रहे हैं
ठीक है, गोदी मीडिया के पेट में दर्द होता है या नहीं होता ये तो बात है, लेकिन सवालों से नेताओं के पेट में दर्द क्यों होता है मोहन जी?
भाई? हम कह रहे हैं कोई आज क्या इस देश, सुनिए, इस देश के अंदर किसी, क्या ये आज़ादी किसी को नहीं, किसी पार्टी को ज्वाइन कर सके?
बिल्कुल है।
तो आप ये प्रश्न क्या बनता है आपका? इसलिए मैं कह रहा हूं पेट में दर्द हो रहा है। कोई आदमी कहीं ज्वाइन करता, आप प्रश्न करने वाले कौन हैं? वो आदमी तय करता है, पढ़ा लिखा आदमी है, पढ़े लिखे लोगों का वो अध्यक्ष रहा है, और प्रश्न आप कर रहे हैं।
अच्छा, हम पंजाब पे आते हैं। पंजाब में जिस तरह से अभी पॉलिटिकल हालात बने हुए हैं, कैप्टन अमरिंदर सिंह को हटा दिया कांग्रेस ने, उनके जगह चन्नी को बनाया मुख्यमंत्री, नवजोत सिंह सिद्धू ने ये सारा खेल खेला, उसके बाद नवजोत सिंह सिद्धू भी इस्तीफा दे दिए प्रदेश अध्यक्ष पद से।
आप येदियुरप्पा, फिर तीन उत्तराखंड और गुजरात, उसके बारे में पूछ लीजिए ना। हैं, आपको बड़ा चिंता हो रही है कांग्रेस की। मैं कह रहा हूं ये जो तीन तीन अध्यक्ष मुख्यमंत्री हुए तो आपने एक बार भी प्रश्न नहीं किया।
लेकिन इन तीनों मुख्यमंत्री को जो बीजेपी ने हटाया तो किसी मुख्यमंत्री ने यह नहीं कहा कि उनके प्रदेश अध्यक्ष देश के लिए खतरा है या उनको बेइज्जत करके हटाया गया।
हाँ
किसी मुख्यमंत्री बीजेपी के कहा?
सुनिए, ये, ये आ, उस व्यक्ति का वो, वो हो सकता है, लेकिन जब विधायक दल की बैठक में कोई बनता है, जो बहुमत होता है उसी के अनुसार बनता है, तो वहाँ भी बहुमत के आधार पर नया मुख्यमंत्री बना है। लेकिन चूंकि वो दलित है, गरीब परिवार से आया है, तो फिर भारतीय जनता पार्टी और ये पूंजीपतियों की गुलाम सरकार जो है, इसके पेट में दर्द हो रहा है।
अच्छा, पंजाब में जो अस्थिरता आई है उससे उससे पाकिस्तान खुश है क्या?
कोई अस, कोई अस्थिरता नहीं है। नहीं, ये, ये वो, वो उसको पता करिए नागपुर का क्या हाल हो रहा है। एक सीट मिल जाए ना भारतीय जनता पार्टी को तो आप कहना आपके पास पाकिस्तान, मुसलमान और ये, अरे मोदी जी का क्या हुआ आ, आ, अमेरिका में, जरा वो पूछो ना, देश का अपमान कराकर वो यहाँ आए।
मोहन प्रकाश जी, पाकिस्तान की बात आरएसएस या बीजेपी ने नहीं कही, आप ही के राष्ट्रीय प्रवक्ता और जो बड़े नेता है मनीष तिवारी ने कहा है कि जो पंजाब में जो डिस्टरबेंस है उससे पाकिस्तान काफी खुश है।
अरे छोड़िए, हाँ। देखिए, मैं आपकी बात से यकीन एक प्रतिशत नहीं करता, समझ रहे हैं ना। और हिंदुस्तान, पाकिस्तान के यहाँ आप जाके बिरयानी खाएंगे बिना बुलाए बिना बताए आप चले जाएंगे और प्रश्न हमसे कर रहे हैं, क्या बात आप कर रहे हैं?
तो इसका मतलब मनीष तिवारी ने गलत कहा।
नहीं, मनीष ने कहा ही नहीं, मैं कहता हूं आप गलत कह रहे हैं, गलत कोट कर रहे हैं, ये कह रहा हूं
मनीष तिवारी ने यह कहा है।
गलत कोट कर रहे हैं, उसको पर भाष्य कर रहे हैं गलत, मैं कह रहा हूं। यानी मोदी बिना बताए बिना बुलाए बिरयानी खाने जाए तो आपका प्रश्न नहीं है।
आपका प्रश्न ये है, मैं समझ रहा हूँ इसकी, आप इसीलिए मैंने पहले ही कह दिया था कि आप जो बात करना चाहते हैं मैं जानता हूँ।
अच्छा, युवा चेहरा को तवज्जो दी जा रही है कांग्रेस में, तो क्या लगता है कि जो युवराज हैं कांग्रेस के, अब उनके साथ युवा की सेना जो रहेगी तो उससे कांग्रेस को कितना फायदा होगा?
अरे आपको अभी अंधे हैं क्या? पूरे कोरोना काल में युवा हमारे जो थे, कहीं ये काली टोपी हाफ पैंट दिखाई पड़ा? ये जो लाखों लाख लोग मजदूर जा रहे थे, कहीं दिखाई पड़ा? युवा कांग्रेस दिखाई पड़ी। और युवा कांग्रेस पर सिलेंडर ले लेके गए हैं लोग। तो अभी आपको आंख में क्या दूसरा कुछ हमको फ्रेम लगाना पड़ेगा दिखाई करने के लिए? युवा लोग हैं ही हैं, युवा बड़े चढ़ करके इस कांग्रेस पार्टी के आ रहे हैं, क्योंकि कांग्रेस पार्टी लोकतंत्र के लिए, उनकी ज़िंदगी के लिए लड़ाई लड़ रही है। जो बेरोजगारी है किसके लिए है? बेरोज-, सबसे ज़्यादा चिंतित बेरोजगार है, नौजवान हैं, तो उनके लिए हम लड़ रहे हैं। तो पूरा देश का नौजवान इस समय बोले या ना बोले, वो कांग्रेस और राहुल गांधी जी के साथ है। राहुल गांधी जी के अलावा बताइए ना कौन इस पर लड़ रहा है? तो जब वो लड़ रहे हैं तो जिनके लिए लड़ रहे हैं उनकी बड़ी संख्या हमारे साथ होगी।
तो ये थे मोहन प्रकाश, जिन्होंने कहा कि मनीष तिवारी ने ऐसा नहीं कहा है कि जो पंजाब है उसके डिस्टर्ब होने से पाकिस्तान खुश है, और उन्होंने यह भी कहा कि राहुल गांधी के नेतृत्व में।